नमस्कार, मैं हूं मुस्कान अजवानी और आप देख रहे हैं देश का लोकप्रिय चैनल A News Today. तो आज हम एक ऐसे मुद्दे पर चर्चा करेंगे जो इस वक्त पूरे विश्व के लिए बेहद ही रोमांचक मुद्दा बना हुआ है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। एक देश ने जिसे आर्थिक युद्ध अपराधी कहा, उसने भारत के लोकतंत्र और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के खिलाफ जंग छेड़ दी है। केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने हंगरी मूल के अमेरिकी अरबपति कारोबारी जॉर्ज सोरोस की मंशा पर सवाल उठाते हुए कहा कि वो भारत के खिलाफ लंबे समय से एजेंडा चला रहे हैं। असल में जॉर्ज सोरोस एक शख्सियत का नाम है जिसने यहां तक कह दिया है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के नेतृत्व में भारत तानाशाही व्यवस्था की ओर बढ़ रहा है। उन्होंने जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाने और नागरिकता संशोधन कानून यानी सीएए का भी खुलकर विरोध किया है। उनका हालिया बयान गौतम अडानी की कंपनियों के खिलाफ आई हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट को लेकर सामने आया है। उन्होंने कहा कि अडानी का पीएम modi के साथ इतना घनिष्ठ संबंध है कि दोनों एक दूसरे के लिए बेहद जरूरी हो गए हैं। वहीं बीजेपी ने इसकी कड़ी आलोचना की है और रक्षा मंत्री एस जयशंकर ने मोर्चा संभालते हुए सोरोस को बूढ़ा, जिद्दी, अमीर और खतरनाक तक बता दिया। तो चलिए आपको बताते हैं कि आखिर कौन है ये जॉर्ज सोरोस जो पीएम नरेंद्र modi के खिलाफ जहर उगलते हुए दिखाई दिए हैं। जॉर्ज सोरोस का जन्म 12 अगस्त 1930 को हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट में हुआ था। वो सटोरिये शेयरों के निवेशक और व्यापारी हैं। हालांकि वो खुद को दार्शनिक और सामाजिक कार्यकर्ता कहलाना ज्यादा पसंद करते हैं। हालांकि उन पर दुनिया के कई देशों की राजनीति और समाज को प्रभावित करने का एजेंडा चलाने का आरोप लगता आया है। उन पर दुनिया कई देशों में कारोबार और समाज सेवा की आड़ में पैसे के जोर पर वहां की राजनीति में दखल देने के गंभीर आरोप भी लगते आए हैं। उन्होंने कई देशों में चुनाव को प्रभावित करने के लिए खुलकर भारी भरकम फंडिंग की। यही कारण है कि यूरोप और अरब के कई देशों में सोरोस की संस्थाओं पर भारी जुर्माना लगाकर पाबंदी तक लगा दी गई। जॉर्ज सोरोस ने 2004 में जॉर्ज डब्ल्यू बुश को अमेरिका का राष्ट्रपति बनाने से रोकने के लिए भारी भरकम चंदा दिया था। उन्होंने ओपन सोसाइटी यूनिवर्सिटी नेटवर्क नाम की संस्था की स्थापना की और उस पर 100 अरब डॉलर खर्च करने का वादा किया था। इसे दुनिया की सभी यूनिवर्सिटी के लोगों के लिए स्टडी और रिसर्च का प्लेटफॉर्म बताया जाता है। हालांकि ये कितना समावेशी है इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि सोरोस ने इसकी स्थापना ये कहते हुए किया कि वो दुनिया भर के तानाशाहों से निपटने के लिए इसकी स्थापना कर रहे हैं। दरअसल सोरोस ने 2020 में ये भी बताया कि उनकी नजर में दुनिया के तानाशाह कौन-कौन हैं। उन्होंने स्विट्जरलैंड के दावोस में आयोजित वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी कि WEF में भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र modi, चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग और रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन का नाम गिनाया था। उन्होंने कहा था कि ये सभी लोकतंत्र का गला घोंटकर तानाशाही को बढ़ावा दे रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को लेकर उन्होंने कहा कि वो भारत को हिंदू राष्ट्र बनाना चाहते हैं, जबकि उन्होंने पुतिन को तानाशाह शासक कह दिया था। सोरोस ने कहा था कि जिनपिंग चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की परंपरा तोड़कर सत्ता की पूरी कमान अपने हाथों में ले रहे हैं। बहरहाल बीजेपी ही नहीं, कांग्रेस पार्टी ने भी जॉर्ज सोरोस के गौतम अडानी पर दिए बयान पर आपत्ति जताई है। पार्टी प्रवक्ता जयराम रमेश ने ट्वीट कर कहा कि गौतम अडानी को लेकर संसद में क्या पूछा जाएगा या सड़क पर, ये हम तय करेंगे। इससे जॉर्ज सोरोस को दूर रहने की जरूरत है। आगे उन्होंने कहा कि पीएम modi से जुड़ा अडानी घोटाले के बाद भारत में लोकतंत्र परंपराओं के पुनरुत्थान हो रहा है या नहीं, ये पूरी तरह कांग्रेस विपक्ष और हमारे चुनावी प्रक्रिया पर निर्भर है। जॉर्ज सोरोस से इसका कोई लेना देना नहीं होना चाहिए। लेकिन इन सभी मुद्दों के बीच एक बड़ा सवाल है कि आखिर जॉर्ज सोरोस को भारत की इतनी चिंता क्यों हो रही है कि वो प्रधानमंत्री नरेंद्र modi को हराने के लिए यहाँ पर फंडिंग तक देने को तैयार है। ये बेहद ही अहम और बड़ा सवाल है। फिलहाल हमारे आज की इस खास रिपोर्ट में इतना ही। आप देखते रहिए A News Today.